नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। तो आज हमारी चर्चा का क्या विषय है, हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे थे कक्षा 12वीं की भौतिकी सीरीज के लिए मिशन 2023, जहां पर हम आपको परीक्षा की तैयारी करवा रहे हैं 2023 के लिए। और इसी सिलसिले में जो है हम PYQ 1 में थे, हम लोगों ने गतिमान आवेश और चुंबकत्व ये अध्याय चालू किया हुआ है और हम लोगों ने एक और वीडियो में ये बायो-सेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग देखा हुआ है। आज का जो, जो ये जो अगला क्वेश्चन है वो क्या है, एम्पियर के परिपथ नियम को, को लिखिए और इसकी सहायता से धारावाही परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र व्युत्पन्न कीजिए। कब का प्रश्न है? 2022 का। 2022 का प्रश्न मतलब अभी अभी पूछा गया था और इसलिए ये महत्वपूर्ण भी है। अच्छा आइए देखते हैं, सबसे पहले एम्पियर का नियम लिखते हैं। तो एम्पियर का जो नियम है वो क्या बोलता है कि यदि हमारे पास में एक बंद लूप है और इस बंद लूप के अंदर से कोई प्रवाहित धारा यदि उसका मान आई है, आई है, तो इस प्रवाहित धारा के कारण बंद लूप के किसी भी बिंदु P पर बनने वाले चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है उसको निकालने के लिए हम सूत्र लगाते हैं B डॉट डी एल बराबर म्यू नॉट आई। यहाँ पर क्या है, B जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, dl जो है वो यहाँ पर इस धारावाही चालक के जो छोटे से लंबाई के बारे में है और म्यू नॉट आई। अब इसका उपयोग करने के बाद में जो है हम यहाँ पर देख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किसके लिए निकालना है, धारावाही परिनालिका, जिसको english में क्या बोलते हैं, सोलेनॉइड बोलते हैं। सोलेनॉइड के लिए क्या करेंगे हम जो है देख लेते हैं कि सोलेनॉइड दिखता कैसे है। भाई एक आपने क्या किया, आप एक कांच की ट्यूब ले लो और इसमें जो है इस प्रकार से जो है तार को गोल गोल लपेट दो और हम लोगों ने मान लिया है कि प्रति एकांक लंबाई किसकी, प्रति एक लंबाई इसकी, और इसमें जो है चक्करों की संख्या n है, तो इस प्रकार से यदि इसकी पूरी लंबाई L हो तो कुल मिला के चक्करों की संख्या n L हो जाएगी, n L हो जाएगी, ठीक है, एन एल कुल मिला के चक्करों की संख्या हो गई। अब यहाँ पर कुल मिला के प्रवाहित धारा कितनी हो जाएगी, तो भैया हर एक तार से जो है आई धारा प्रवाहित हो रही है, तो कुल प्रवाहित धारा का मान हो जाएगा I डैश बराबर एन एल आई। अब जो है हम एम्पियर के परिपथ का नियम लगाने के लिए यहाँ पर कल्पना करते हैं एक बंद लूप की, और इस बंद लूप का नाम रख देते हैं ए बी सी और डी। तो बंद लूप ए बी सी डी के लिए जो है हम एम्पियर के परिपथ का नियम लगाएंगे, तो बी डॉट डी एल बराबर म्यू नॉट आई डैश। यही तो हम लोगों ने एम्पियर के परिपथ नियम में सीखा है। लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं कि इन चारों हिस्सों को अलग-अलग तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ए से बी तक, तो ये हो जाएगा B one dot D L one plus B से सी तक, और ये हो जाएगा B two dot D L two, उसके बाद में ये हो जाएगा सी से डी तक, और ये हो जाएगा B three dot D L three, और इसके बाद में हो जाएगा डी से वापस ए तक, और ये हो जाएगा बी फोर धन नहीं B four dot B four dot D L four, और इन सारों को जोड़ने के बाद में हमको मिलेगा म्यू नॉट आई डैश। अब यहाँ पर देखते हैं कि किसका किसका मान, भाई जब हम लोग जो है डॉट लगा रहे हैं तो कॉस थीटा लगता है, और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि डी एल में जो है चुंबकीय क्षेत्र और लंबाई के बीच में जो कोण है वो कितना है। तो यहाँ पर देखिए ए से बी, ए से बी, और यहाँ पर जो है इनके बीच का जो कोण है, भाई ये लंबाई कितनी है ये है, और इन दोनों के बीच में तो ये हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र जो है शून्य है, इसलिए जो है ये शून्य हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर बी टू और डी एल टू, तो यहाँ पर जो है किसके लिए है, बी से सी तक, और यहाँ पर ये लंबाई है और इनके बीच में नब्बे अंश का कोण बन रहा है, कॉस नब्बे कितना होता है, शून्य होता है, तो ये शून्य हो जाएगा। फिर यहाँ पर भी शून्य हो जाएगा। यहाँ पर चुंबकीय मतलब यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह इसके बाहर वाले हिस्से में ए बी के हिस्से में नहीं है इसलिए, और कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैसे निकलेगी, तो ये निकल जाएगी बी गुणा और डी एल जो है लंबाई कितनी है, तो यहाँ पर लंबाई एल है, तो बी गुणा एल बराबर म्यू नॉट और यहाँ पर आई डैश हो जाएगा, और ये आई डैश कितना है, mu naught N L N L I, और यहाँ पर जो है देखिए बी का मान तो बटा एल कर देंगे, ये एल और ये एल कट जाएगा, और कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी, म्यू नॉट एन आई। तो इस प्रकार से हम लोगों ने सोलेनॉइड के लिए यानी कि धारावाही परिनालिका के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाली। दो हज़ार बाईस में पूछा गया प्रश्न है, और आप सबसे पहले क्या उत्तर देंगे, एम्पियर के परिपथीय नियम का ना के बारे में बताएंगे, उसका सूत्र लिखेंगे, फिर यहाँ पर जो है कंडीशन बताएंगे और इसका एक्सप्लेनेशन देंगे, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ हम लोगों ने देखी। इसी तरीके के और भी प्रश्न हैं जिनको हमको सीखना है, उसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है और मुझे अगले वीडियो में आपको वो चीज़ें बता देनी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।